Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31tech में। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक यूट्यूबर हैं या फिर आप अपना यूट्यूब चैनल स्टार्ट करने की सोच रहे हैं लेकिन आपको ये समझ नहीं आ रहा कि मैं यूट्यूब से पैसे कैसे कमाऊंगा, आपको ये नहीं पता, तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको complete process step by step बताने वाला हूं कि आपका यूट्यूब चैनल बनाने से लेके आपका पैसे आपके बैंक अकाउंट में आने तक सारा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में अच्छे से समझाने वाला हूं। बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में आप, मैं आपको समझाऊंगा, जिससे आपको आसानी से समझ में आ जाएगा कि आप YouTube से आपके जो पैसे हैं वो आपके बैंक अकाउंट में कैसे आते हैं। सारा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में सिखाने वाला हूं। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, इसलिए वीडियो को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, YouTube चैनल बनाने से पहले सबसे पहले आपको उसकी कैटेगरी डिसाइड करनी पड़ती है कि आपको किस कैटेगरी में अपना YouTube channel बनाना है, किस में आपका इंटरेस्ट है, किस में आप वीडियोस YouTube पर डालेंगे। ये सब पहले आपको डिसाइड करना पड़ता है कि आपका टेक्नोलॉजी का चैनल आप बनाना चाहते हैं या फिर आप एंटरटेनमेंट का चैनल बनाना चाहते हैं या न्यूज़ का चैनल बनाना चाहते हैं या स्पोर्ट्स का या कुकिंग का, जिस भी कैटेगरी का आप चैनल बनाना चाहते हैं सबसे पहले आप उसकी कैटेगरी डिसाइड करें। उसके बाद आप उसकी नीच डिसाइड करें कि मान लीजिए जैसे स्पोर्ट्स है तो उसमें आप क्रिकेट की वीडियोस ही डालेंगे या फिर हॉकी, फुटबॉल, सब तरह की वीडियोस डालेंगे। आप किसी एक पार्टिकुलर नीच को सिलेक्ट करें, जैसे मान लीजिए स्पोर्ट्स में आप क्रिकेट को सिलेक्ट करें तो सारी वीडियोस क्रिकेट की ही डालेंगे। इस तरीके से आप पहले अपनी नीच को सिलेक्ट कर लें, ठीक है। उसके बाद आप अपनी कैटेगरी का जो चैनल जो आप बनाना चाहते हैं वो चैनल आप यूट्यूब चैनल क्रिएट कर लें अपना यूट्यूब पर, ठीक है। यूट्यूब चैनल बनाने के बाद अगर आपने लॉन्ग का चैनल आपने बनाया है, लॉन्ग वीडियोस का, तो उसके लिए आपको 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का जो क्राइटेरिया है वो पिछले 365 दिन के अंदर, मतलब पिछले एक साल के अंदर आपके चैनल के ऊपर 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम होना चाहिए अगर आपका लॉन्ग चैनल आपने बनाया है। अगर शॉर्ट चैनल आपने बनाया है तो शॉर्ट चैनल का जो क्राइटेरिया है वो है आपका 1000 सब्सक्राइबर और 10 मिलियन व्यूज़ आपके पिछले 90 डेज़ के अंदर, मतलब पिछले 3 महीने के अंदर आपके 10 मिलियन व्यूज़ आपके शॉर्ट चैनल के ऊपर होने चाहिए। जब ये दोनों तरह के क्राइटेरिया, अगर आपका लॉन्ग का है या शॉर्ट का है, ये क्राइटेरिया आपके फुल हो जाते हैं, फुलफिल हो जाते हैं, उसके बाद आप अपने चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करते हैं। जब मोनेटाइजेशन के लिए आप अप्लाई करते हैं तो उसमें सेकंड स्टेप में आपको गूगल एडसेंस का एक अकाउंट बनाना पड़ता है।
तो वहाँ पे आपको गूगल एडसेंस का जो अकाउंट है वो क्रिएट करना पड़ता है। वहाँ पे आप अपना जेन्युइन नेम डालें जो आपके आधार कार्ड में या फिर आपके वोटर आईडी में जो आपका रियल नेम है, आपके बैंक अकाउंट में जो नेम है वो नेम आप वहाँ पे डालें। अपना एडसेंस अकाउंट क्रिएट करना पड़ता है आपको, उस वहाँ पे सारी चीज़ें आपके एड्रेस, नेम सब कुछ आपको फिलअप करना पड़ता है, ठीक है। उसमें बैंक अकाउंट वगैरह आपको ऐड करने पड़ते हैं, ठीक है, सब कुछ आप कर लेते हैं। उसके बाद मोनेटाइजेशन के लिए आप अप्लाई करते हैं और आपके चैनल अगर सब कुछ जो आपका कंटेंट है ओरिजिनल कंटेंट है, आपका खुद का कंटेंट होता है, सब कुछ उसमें जेन्युइन तरीके से होता है, तो आपका जो चैनल है वो मोनेटाइज हो जाता है। अब मोनेटाइज होने के बाद भी आपको काफ़ी सारी चीज़ें वहाँ पे करनी पड़ती हैं। मोनेटाइज होने के बाद जब आपकी अर्निंग शुरू होती है तो जब आपके टेन डॉलर्स हो जाते हैं, टेन डॉलर्स जब आपके एडसेंस अकाउंट के अंदर हो जाते हैं तो वहाँ पे आपको आइडेंटिटी वेरिफिकेशन करना होता है, एड्रेस वेरिफिकेशन करना होता है। उसके बाद आपके घर पे पिन आता है, उस पिन से आपको अपने एडसेंस को वेरीफाई करना होता है। इतना सब कुछ करने के बाद जब आपकी अर्निंग, आप यूट्यूब पे वीडियोस डालते रहते हैं और आपकी अर्निंग होती रहती है, जब आपके एडसेंस के अंदर सौ डॉलर हो जाते हैं, हंड्रेड डॉलर हो जाते हैं, उसके बाद यूट्यूब 21 से 23 तारीख के बीच में, हर महीने की 21 से 23 तारीख के बीच में आपकी जो पेमेंट है वो रिलीज़ करता है आपके बैंक अकाउंट में जो आपने अपने एडसेंस के अंदर डाला होता है, उसके थ्रू आपकी जो पेमेंट है वो आपके बैंक अकाउंट में आती है। जब आपके एडसेंस के अंदर हंड्रेड डॉलर हो जाएंगे उसके बाद ही आपकी पेमेंट आपके बैंक अकाउंट में आएगी। मान लीजिए आपके पचास डॉलर हुए हैं तो नहीं आएगी, फिर अगले महीने तक आपको रुकना पड़ेगा। जब तक आपके हंड्रेड नहीं हो जाते तब तक आपकी पेमेंट जो है वो आपके बैंक अकाउंट में नहीं आएगी। मिनिमम जो क्राइटेरिया है वो हंड्रेड डॉलर्स का है एडसेंस के अंदर। तो इस तरीके से आपकी जो कमाई है वो यूट्यूब से होनी शुरू हो जाती है और यूट्यूब से पैसे आपके बैंक अकाउंट के अंदर आ जाते हैं। मैंने सारा प्रोसेस आपको डिटेल में बता दिया है। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.